अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, welcome to CourseEdx। आज हम ऑपरेटिंग सिस्टम के चैप्टर टू को आगे लेके चलते हैं और हम फंक्शंस ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम को डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हमने फाइल सिस्टम मैनेजमेंट को डिस्कस किया था, उसके अलावा हमने मेमोरी मैनेजमेंट को डिस्कस किया था, उसके अलावा रिसोर्स मैनेजमेंट को डिस्कस किया था। आज हमारा जो टॉपिक है that is Processor Management। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। देखिए बेसिकली आपके जितने भी टास्क होते हैं, जितने भी जॉब्स होते हैं कंप्यूटर सिस्टम के अंदर, उसको ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो सीपीयू से डील करता है, ठीक है। यानी कि सीपीयू आपके लिए ये तमाम तर जॉब्स को करता है। और आगे हम इस Processor Management के हवाले से कुछ एल्गोरिथम्स हैं उनको भी डिटेल में डिस्कस करेंगे और ऐसे डिस्कस करेंगे कि आपको कुछ प्रॉब्लम्स होंगे, कुछ प्रॉब्लम दिए जाएंगे और उनको हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। Processor Management के की बात बताने से पहले मैं आप एक छोटी सी बात बता दूं कि ऐसा है ना कि जब भी दो प्रोसेसेस पैरेलल आप यूज कर रहे होते हैं, या फॉर एग्जांपल आपने एमएस वर्ड लगाया है, ठीक है, आप एमएस वर्ड में डॉक्यूमेंटेशन कर रहे हैं और एक आपने म्यूजिक प्लेयर लगाया हुआ है साथ, तो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि दोनों, दोनों टास्क जो है वो प्रोसेसर के पास एट अ टाइम होंगे, ऐसा नहीं है। प्रोसेसर इनके दरमियान स्विचिंग करता है, ठीक है, थोड़ा टाइम जो है वो प्रोसेस वन को देगा, थोड़ा टाइम वो प्रोसेस टू को देगा। ऐसा कभी भी नहीं होगा कि एक टाइम पे जो है वो प्रोसेसर जो है वो दोनों प्रोसेसेस को डील करेगा। कभी ऐसा पॉसिबल हो सकता है कि आप एक ही टाइम पे घर में भी मौजूद हो या किसी और जगह पे भी मौजूद हो, राइट। तो बेसिकली क्या है, आपका जो प्रोसेसर है वो थोड़ा थोड़ा टाइम जो है टाइम स्लाइसेस बना के कभी एक प्रोसेस को देता है टाइम, कभी दूसरे प्रोसेस को देता है टाइम। इस चीज को हम कहते हैं शेड्यूलिंग, ठीक है। और हम आगे शेड्यूलिंग एल्गोरिथम्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे कि शेड्यूलिंग एल्गोरिथम्स क्या है और इन प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व किया जाता है, इनमें टर्न अराउंड टाइम कैसे कैलकुलेट किया जाता है, इनमें मुख्तलिफ रिस्पॉन्स टाइम और ये चीजें कैसे कैलकुलेट की जाती हैं। तो इनको इंशाल्लाह हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली आपका ऑपरेटिंग सिस्टम Processor Management कैसे करता है कि कौन से प्रोसेस को पहले प्रोसेसर मिले, कौन से प्रोसेस को बाद में प्रोसेसर मिले, कौन सा प्रोसेस रेडी टू एग्जीक्यूट है, कौन सा प्रोसेस रेडी टू एग्जीक्यूट नहीं है। इस स्लाइड का सिर्फ ये मकसद है कि आपको ये पता चल जाए कि ऑपरेटिंग सिस्टम Processor Management कैसे करता है। तो ऐसे करता है कि आपको ये तो पता चल गया कि आपका जो प्रोसेसर है वो एट अ टाइम दो प्रोसेसेस के पास नहीं हो सकता। तो it means कि कौन सा प्रोसेस जो है वो पहले एलोकेट होगा प्रोसेसर के लिए और फिर कौन सा प्रोसेस जो है वो दूसरी थर्ड सेकंड फर्स्ट इस पोजीशन के ऊपर अकॉर्डिंग टू इट्स टाइम जो है वो एलोकेशन होगी प्रोसेस, प्रोसेसेस की, ठीक है। आगे हमारे पास यूजर इंटरफेस आ जाता है। देखिए यूजर इंटरफेस जो है ना वो ऑपरेटिंग सिस्टम का एक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है और मैं अगर कहूं ना कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फैसिलिटी ऑपरेटिंग सिस्टम की तरफ से तो गलत नहीं होगा। क्यों? क्योंकि देखिए अगर फॉर एग्जांपल आपके पास ये इंटरफेस ही नहीं है या आपको ये डेस्कटॉप नजर नहीं आ रहा, ये आइकन्स नजर नहीं आ रहे, ये सारा लेआउट नजर नहीं आ रहा, तो क्या आप अपने एप्लीकेशन प्रोग्राम्स के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं? ये वैसी मिसाल है कि अगर मैं आपके, आपसे आपके ऑपरेटिंग सिस्टम से इंटरफेस हटा दूं और आपको कहूं कि एमएस वर्ड में डॉक्यूमेंटेशन करके दिखाएं या कुछ लिख के दिखाएं या कोई गेम प्ले करके दिखाएं, तो जब इंटरफेस ही नहीं होगा तो आप अपने एप्लीकेशन प्रोग्राम के साथ कैसे कम्युनिकेट करेंगे?
मेरी बात समझ आ रही होगी I hope so कि जब तक आपके पास इंटरफेस की फैसिलिटी मौजूद नहीं होगी ऑपरेटिंग सिस्टम में, आप अपने एप्लीकेशन प्रोग्राम्स के फ़ायदा नहीं उठा सकते। आप अपनी रिक्वायरमेंट्स को एप्लीकेशन प्रोग्राम के थ्रू कंप्लीट नहीं कर सकते अनटिल अनलेस आपके पास यूज़र इंटरफेस ना हो, ठीक है? और आजकल का जो दौर है, इसमें तो जीयूआई बहुत सारे, बहुत सारी जो कंपनीज़ है ऑपरेटिंग सिस्टम की, उन्होंने इंट्रोड्यूस किए हुए हैं। लिनक्स ने अपने ऑपरेटिंग सिस्टम्स इंट्रोड्यूस किए हुए हैं, इसी तरह विंडोज़ माइक्रोसॉफ्ट ने अलग अपने ऑपरेटिंग सिस्टम्स इंट्रोड्यूस किए हुए हैं। इस तरह मैक जो एप्पल है, उन्होंने अपने इंटरफेसेस इंट्रोड्यूस किए हुए हैं, अपने ऑपरेटिंग सिस्टम इंट्रोड्यूस किए हैं और इन तमाम तरह के इंटरफेसेस डिफरेंट है अकॉर्डिंग टू their audience ठीक है ना? जैसे कि अगर अब एप्पल यूज़र्स हैं तो वो जो है मैक के इंटरफेस को ज़्यादा रिकमेंड करेंगे या मैक के ऑपरेटिंग सिस्टम को ज़्यादा रिकमेंड करेंगे। इसी तरह जो एंड्रॉइड के यूज़र्स हैं या जो माइक्रोसॉफ्ट के यूज़र्स हैं, वो विंडो के इंटरफेस को ज़्यादा रिकमेंड करेंगे, ऑपरेटिंग सिस्टम को ज़्यादा रिकमेंड करेंगे। तो ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम डिज़ाइन किए जाते हैं, ये अकॉर्डिंग टू ऑडियंस किए जाते हैं कि हमारी ऑडियंस हमसे क्या डिमांड कर रही है बेसिकली, ठीक है? और बेसिकली जो आपको ये आइकन्स, ये डेस्कटॉप, ये डिस्प्ले, ये तमाम तर चीज़ें नज़र आ रही होती हैं, जिसके थ्रू आप अपने एप्लीकेशन प्रोग्राम के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं, तो ये इसके बगैर पॉसिबल नहीं है, ये इंटरफेस के बगैर पॉसिबल नहीं है। इसी चीज़ को हम कहते हैं कि ये बेसिकली आपके पास इंटरफेस है। अगर आपके पास ये चीज़ें ना हो, अगर ये आपके पास आइकन्स ना हो, ये डेस्कटॉप ना हो, ये लेआउट ना हो, तो आप अपने एप्लीकेशन प्रोग्राम्स के साथ हरगिज कम्युनिकेट नहीं कर सकेंगे, right? I hope so user interface आपको क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा रनिंग एप्लीकेशंस जो है, इनको भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम मैनेज करता है। जैसे मैंने आपको बताया था कि प्रोसेसर जो है वो एक वक्त में एक प्रोसेस के साथ डील करता है। ऐसा नहीं होता कि मल्टी प्रोसेसेस जो है वो प्रोसेसर के ऊपर डाल दिए जाते हैं और प्रोसेसर कंटिन्यूसली उन दोनों प्रोसेसर को प्रोसेसेस को सिमल्टेनियसली डील कर रहा होता है। ऐसा नहीं होता, एक ही वक्त में वो एक प्रोसेस को टाइम दे सकता है, लेकिन जो कंप्यूटर है उसकी टाइम स्विचिंग स्पीड इतनी ज़्यादा है कि वो आपकी नॉर्मल आँख से मेजर नहीं किया जा सकता। मिली सेकंड्स के अंदर वो एक प्रोसेस से दूसरे प्रोसेस में स्विच करता है। इसी तरह फॉर एग्जांपल अगर आप गेम खेल रहे हैं और साथ आपने सॉन्ग्स लगाए हुए हैं, लेट से आप कोई रेसिंग गेम खेल रहे हैं और साथ आपने सॉन्ग्स लगाए हुए हैं, तो ऐसा कभी भी नहीं होगा कि इन दो प्रोसेसेस को अलग अलग टाइम मिल रहा है, इन दो प्रोसेसेस को एक ही टाइम पे जो है प्रोसेसर डील कर रहा है, ऐसा कभी भी नहीं होगा। ये क्या होगा कि आपका जो प्रोसेसर होगा वो ए दो या तीन सेकंड, मैं आपको नॉर्मल ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में बता रहा हूं, वरना ये मिली सेकंड्स के अंदर होता है। वन मिली सेकंड जो है वो एक प्रोसेस को देगा, then one milli second वो गेम को देगा, then one milli second again वो म्यूज़िक को देगा, then one milli second again वो आपकी गेम को देगा। तो इस तरह प्रोसेसर जो है वो स्विचिंग करता रहता है, कॉन्टेक्स्ट जो है उसका स्विच होता रहता है, कभी एक प्रोसेस के ऊपर कभी दूसरे प्रोसेस के ऊपर। तो ये रनिंग एप्लीकेशंस जितनी भी आपकी रैम के अंदर लोडेड होती हैं, किस प्रोसेस ने जो है वो बाद में एग्जीक्यूट होना है, किस प्रोसेस ने जो है वो पहले एग्जीक्यूट होना है, कौन सा प्रोसेस जो है वो अभी रेडी स्टेट में नहीं है, वो अभी रेडी नहीं है एग्जीक्यूट होने के लिए, ये तमाम तर चीजें जो हैं वो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम ही मैनेज करता है। उसके अलावा जो आपकी रनिंग एप्लीकेशंस होती हैं, फॉर एग्जांपल रनिंग से मुराद ये है जो कि रैम में लोड हुई होती हैं। आप तीन चार प्रोसेसेस आजकल के दौर में, आजकल के जितने भी ऑपरेटिंग सिस्टम है उसमें आप जितने चाहे एप्लीकेशन प्रोग्राम्स रन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप एमएस वर्ड भी रन कर रहे हैं, पावर पॉइंट भी रन कर रहे हैं, एक्सेल भी रन कर रहे हैं और कोई गेम भी खेल रहे हैं, लेट्स से। तो इन तमाम तर जितने भी प्रोसेसेस आपने ओपन किए होंगे अपनी रैम के अंदर, ऐसा कभी भी नहीं होगा कि जो आपका प्रोसेसर है वो तमाम तर प्रोसेसेस को इकट्ठा डील करे, राइट। तो कभी एक प्रोसेस को वो डील करेगा, कभी दूसरे को करेगा, कभी तीसरे को करेगा, तो कॉन्टेक्स्ट स्विच होता जाएगा। इस टर्म को बेसिकली हम आगे शेड्यूलिंग में पढ़ेंगे, हम जिसे कहते हैं कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग। तो कभी एक प्रोसेस का कॉन्टेक्स्ट आएगा, कभी दूसरे प्रोसेस का कॉन्टेक्स्ट आएगा, right. I hope so running application आपको क्लियर हो गया होगा। और तीन फंक्शनैलिटीज हमने इस क्लास में मजीद डिस्कस की, जो कि थी Processor Management, उसके अलावा यूजर इंटरफेस जो कि यूजर को प्रोवाइड किया जाता है, एंड आल्सो हमने रनिंग एप्लीकेशंस को भी देखा कि इनको ऑपरेटिंग सिस्टम कैसे डील करता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में अगली फंक्शनैलिटीज के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, अल्लाह हाफिज।